दोस्तों, आज के इस episode में बात होने वाली है RAC टिकट से जुड़ी हुई तीन बातें, जैसे कि RAC टिकट क्या है, RAC टिकट कब confirm होता है और RAC टिकट लेकर जब लोग यात्रा करते हैं यात्री, तो इस दौरान उनको कहाँ बैठना होता है, कहाँ सोना होता है, टाइमिंग क्या है, क्योंकि इसको लेकर अक्सर यात्रियों को आपने देखा होगा लड़ते झगड़ते हुए। आपके साथ किसी ने जरूर कभी लड़ा होगा या तो फिर आपने किसी के साथ लड़ा होगा या आपने देखी तो जरूर होगी। तो आज के इस episode में यही सारी जानकारी मिलेगी, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें। देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा RAC टिकट है क्या। तो RAC का मतलब होता है रिजर्वेशन अगेंस्ट कैंसिलेशन, बस यही फुल फॉर्म है। अब RAC confirm कब होता है इस चीज को आप समझ जाओ, इसका फुल फॉर्म का मतलब भी आप समझ जाओगे। RAC confirm तभी होगा जब एक कंफर्म वाला पैसेंजर, जैसे कि पहले कंफर्म टिकट होती है सीट नंबर के साथ उनको पता चल जाएगा क्या है सीट नंबर, उसके बाद आता है RAC का, यानी कि RAC नंबर सिर्फ यहाँ पे पता चलता है, यानी कि कंफर्म वाली सीटें जब खत्म हो जाती है तब मिलती है RAC वालों को। सपोज मान लीजिए गाड़ी में 100 सीटें हैं, 100 का 100 लोगों ने टिकट जो है बुक कर लिया, अब जो है 101 नंबर का जो यात्री बुक करेगा उसको मिलेगी RAC. उसके बाद जो लागू होता है वेटिंग लिस्ट। अब जो कंफर्म वाले पैसेंजर्स अपना टिकट को कैंसिल करेंगे तो सबसे पहले कंफर्म होगी RAC की, यानी कि RAC वाली को कंफर्म वाले की सीट दे दी जाएगी, उसके बाद वेटिंग लिस्ट वाले की सोची जाएगी। तो ये फंडा है। अब बात करते हैं, मतलब समझ में आ गया आपको RAC का मतलब, RAC का मतलब क्या है और RAC कब confirm होता है। अब बता देता हूं इससे जुड़ी हुई रूल्स जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है आप लोगों को जानना। RAC में अगर confirm नहीं होता है तो इस तरह का एक सीट आपको मिलेगा, और ये जरूरी नहीं कि RAC वालों को ही मिलेगी, RAC से पहले भी कंफर्म वाले पैसेंजर्स को भी साइड अपर साइड लोअर के नाम से ये मिलती है। साइड अपर साइड लोअर का नियम यहाँ पे बता देता हूँ। साइड अपर वाला जो यात्री है वो अपनी सीट पर बैठेगा दिन में सुबह 6 से लेकर रात के 10 बजे तक। साइड लोअर वाला अपनी साइड में बैठेगा, साइड अपर वाला अपनी साइड में बैठेगा, लेकिन रात को जब सोने का टाइम आएगा तो दोनों अपनी अपनी सीट पर सोएंगे, यानी कि जो साइड अपर वाला यात्री रहेगा वो ऊपर चला जाएगा, साइड लोअर वाला नीचे ही सो जाएगा। ये हो गई उन दोनों की अपनी कंफर्म है वो। लेकिन यहाँ पे लफड़ा तब शुरू होता है जब RAC वाले की एंट्री होती है। RAC वाले यानी कि दो यात्री को एक ही नंबर मिलता है, एक कंफर्म रहेगा साइड वाले की यानी साइड अपर वाले की, साइड लोअर RAC में हमेशा साइड लोअर ही मिलता है, तो साइड लोअर में दो लोगों को मिलेगा। अब यहाँ पे आपस में वो दोनों भी कभी कभी मैंने देखा है लड़ते हुए कि भैया मेरी जो नंबर है ये है, दूसरा कहेगा कि मेरा नंबर ये है, जबकि दोनों का वही सीट है। अब यहाँ पे कैसे इन लोगों को एडजस्ट करना होता है, क्योंकि यहाँ पे एडजस्ट में ये चलेंगे। दिन में जो इनका टाइम होता है RAC वालों का, ये जो सीट बीच से मैंने हाफ हाफ किया है, ये एक नंबर सीट को आप देख लो, एक नंबर जो है साइड अपर वाले की है, यानी कि ये फुल कंफर्म है, यहाँ किसी तरह का कोई सीन नहीं है, RAC वाले को बैठने की कोई परमिशन, कोई हक नहीं है। ये वाली जो सीट है साइड लोअर वाली की, यहाँ दोनों RAC वाले बैठेंगे। यहाँ जो लाल निशान आप देख रहे हैं, इस निशान के इस तरफ यानी कि इस निशान के अंदर में दोनों RAC वाले बैठेंगे। अब RAC वालों की नंबर क्या है वो देख लेंगे, जब चार्ट प्रिपेयर हो जाएगा तो उनको पता चल जाता है कि आपका कंफर्म जो है एस वन में या एस टू में जो RAC जो सीट नंबर है वो सीट नंबर दे दी जाएगी। तो दो यात्री को एक सीट नंबर दी जाती है, तो दोनों को जो है एक साथ दो लोग ट्रेवल कर रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन नए नए लोगों को मिल जाती है तो यहाँ पे दिक्कत होता है अलग अलग यात्रियों को। तो यहाँ पे दोनों को दिन में सुबह छह से लेकर रात के दस बजे तक दोनों को इस एरिया में बैठना है, सिर्फ इस एरिया में, ध्यान दीजिएगा। यानी कि आधी सीट में RAC के दो लोग बैठेंगे और बाकी के आधे में कंफर्म वाला एक यात्री बैठेगा। और रात को जब दस बज जाएंगे तो यहाँ पे क्या होता है, रूल्स बदल जाते हैं। ये जो कंफर्म वाला यात्री है वो चला जाएगा ऊपर और अब ये दोनों जो है वो आपस में आमना सामना होकर बैठ जाते हैं। लेकिन इंडिया में जो है ज्यादातर आपने देखा होगा भारतीय रेल में कि लोग एक दूसरे की पांव को तकिया बना के सो जाते हैं। यहाँ पे एक और भी बात बता दूं, अगर कंफर्म वाला यात्री जो है इस सीट को, आप जो ये सीट दिख रहा है जिसको मैंने हाईलाइट किया हुआ है, ये सीट अगर ऊपर उठा देता है और ये नीचे की सीट में वो सिर्फ बैठना चाहता है तो भी वो बैठ सकता है। यानी कि अपनी सीट को वो सिंगल करके अपनी सीट में बैठ सकता है। आप लोग दोनों, यानी कि जो RAC वाले जो दो लोग हैं, <laughs> आपको नहीं कह रहा हूं, वो दोनों लोग इस साइड इस सीट को बड़ी करके बैठ सकते हैं। खासतौर से यूपी और बिहार में मैंने देखा है, यहाँ लोग जो है आपस में लड़ जाते हैं कि मैंने पैसा दिया है, मेरी भी तो सीट है, मैं क्या नीचे बैठ के जाऊंगा, मेरी भी यही नंबर है, मैं यहाँ बैठूंगा, तुमको जो करना है करो, ये सब चीज़ होती है। तो उनको ये सारी बातें आप समझाओ, यहाँ रूल्स है, रूल्स के खिलाफ आप नहीं जा सकते हो। देखिए ये तो हो गई रूल्स, लेकिन इंसानियत के नाते क्या होता है, दिन में जब दो यात्री बैठे हुए होते हैं और किसी को सोना रहता है तो वो बात करके चला जाता है ऊपर में सोने के लिए कि भैया आपकी सीट खाली है, मैं जाऊँ सो जाऊँ। तो कोई बोलता है हाँ सो जाओ, तो सो जाता है। कुछ ऐसे लोग बोलते हैं नहीं मेरी सीट है, मैं क्यों दूँ तुझे सोने के लिए, तो वो भी बात सही है भाई, ठीक है मत दो, किसी और का देखता हूँ, तो ये होता है। अच्छा, जैसे कि दिन में दो यात्री बैठे हैं और जो RAC वाला है वो दोनों तो एक सीट में एडजस्ट होकर दिन भर बैठे ही हैं, ऐसे में वो RAC वाला यात्री भी बात करके ऊपर जाके सो सकता है। बात करके सोने में क्या है, लेकिन अगर कंफर्म वाला यात्री कहेगा नहीं मुझे सोना है, तुम लोग यहाँ बैठो, तो वो भी सही है। यानी कि कुल मिला के RAC वालों की ये सीट है, सुबह छह से लेकर दस बजे तक यहीं बैठना है, यहीं सोना है, जो करना है वहीं करना है। कंफर्म वाले की दिन में ये है, रात में ऊपर वाली है, यानी कि रात के दस बजे के बाद। अगर कोई यात्री इन नियमों को नहीं जानता है तो आप उनको समझाइए, अगर फिर भी वो नहीं मानते हैं तो आप वन थ्री एट पर कॉल करके अपनी शिकायत दर्ज कराएं, जिससे कि अगले एक या दो स्टेशन में आपके पास जो आरपीएफ वाले आएंगे, आकर वो खुद इनको समझाएंगे। रास्ते में लड़ाई झगड़े करने की जरूरत नहीं है, जो नियम है नियमों को फॉलो जरूर करें। दोस्तों उम्मीद है आपको video अच्छी लगेगी। video अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, इस जानकारी को दोस्तों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर जरूर करें। फिलहाल मैं चलता हूं, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।